Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल चांदीपुरा वाइरस, यह ख़बर आप देख सकते हैं, चांदीपुरा वाइरस, डेथ टोल राइस तू फिफ्टीन, एस दा वाइरस स्प्रेट से समझेंगे, और इसी के बारे में हम डीटेल से समझेंगे, कि आखिरकार यह वाइरस है, क्या, यह स्प्रेड कैसे हो सा है, भारत में कहां-कहां पर यह जो वाइरस है, वो देखने को मिलता है, काफी कुछ आपको जाने को मिलेगा, चलिया आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखेगा, आप में से जो भी लोग UPSC की त्यारी कर रहे हैं, हमारा जो नया प्रतिग्या बैच स्टार्ट ह है, उसके अंदर enroll कर सकते हैं, for 2025 UPSC, क्योंकि इसके अंदर special यह है, कि अगर आप 2025 का prelims crack कर लेते हैं, तो जो पूरा fees है, वो आपका इसके अंदर refund किया जाता है, प्लस एक साल की extra validity आपको दी जाती है, तो join करने के लिए हमारे website आप पर जाएए, या फिर comment section में लिंक है, और आपको use करना है, ये code UNKITLIVE, ताकि किसी भी course, किसी भी batch में अगर आप enroll करते हो study IQ के, तो आपको उसमें maximum discount मिल जाएगा, और इसके लावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टा पेश पर जाएए, वहाँ पर stories में, जितने भी MCQs हैं, उसको भी आप attempt कर प देखो क्या होता है, कि अगर किसी भी virus से, अगर कई सारी मिलती होती है, तो यहाँ पर उसका official आकड़ा कैसे तैह होता है, जब उसके samples को भेजा जाता है testing के लिए, तो भारत के अंदर पूने में जो National Institute of Virology है, वहाँ पर sample भेजा गया, और इसको confirm कर दिया गया, और आप आप देख सकते हैं, गुजरात के दोरा बताया गया है, कि करीब 12 जिलोई में अलरी ये फैल चुका है, जिसकी वज़े से 15 बच्चों की जाने गई है, और साथी साथ Wednesday को भी यहाँ पर जो State Health Department है, उन्होंने बताया कि जो total suspected cases हैं इसके, वो करीब 29 के आसपास है, अब और लोगों को ये वाइरस होगा, तो कम से कम 50 लोग इसमें मारे जाते हैं, अभी तक कुछ ऐसा ही आंकड़ा देखने को मिला है, मतलब 29 अभी तक cases आये हैं, जिसमें से 15 बच्चों की अलरी जाने चली गई हैं, साथी साथ यहाँ पर जो गुजरात का Health Department है, डॉक्टर्स ह उनका ऐसा मानना है कि आगे आने वाले दिनों में ये वाइरस और भी डिस्टिक में फैलेगा, इस्पेशली आप देख सकते हो, एमदाबाद में भी ये वाइरस अक्चुली फैला है, जहाँ पर एक सिविल हॉस्पिटल में एक बच्चे की जान गई है, और गुजरात के आप देख पाऊगे कई सारे डिस्टिक के अंदर, चाहें सबर काठा हो, महसाना हो, राजकोट हो, मोर्वी हो, कई जिलों में यहाँ पर बच्चों की मिलती हुई है, यहाँ पर 29 केसे की जो हम बात कर रहे हैं, इसमें से 26 केस गुजरात से बिलॉंग करते हैं, और दो आज है, मद्द परदेश और एक डेथ हुआ है, राजस्तान से, यहाँ पर अगेन आप देख पाऊगे जो पूरा आक्रा है, कि गुजरात के कौन कौन से डिस्टिक में, कहां पर कितनी मिलती हुई, और राजस्तान और साती साथ मद्द परदेश में, वो आप देख सकते ह खेर, कुशन अब यहाँ पर यह है, कि जो चांदी पूरा वाइरस है, जिसको शॉट में CHPV infection कहा जा रहा है, यह कैसे होता है, बेसिकली, देखो यहाँ पर CHPV, चांदी पूरा वाइरस, बेसिकली, रैब्डो विरेडे फैमिली से बिलॉंग करता है, मतलब इस फैमिली के अंदर कई वाइरस आते हैं, जिसमें लीसा वाइरस है, और यह जो चांदी पूरा वाइरस है, वो भी इसी फैमिली से बिलॉंग करता है, अब कोशन यह है कि यह फैलता कैसे है, दको यहाँ पर कई प्रकार की जो सैंट फ्लाइज होते हैं, सैंट फ्लाइज का मतलब हो गय इसके लावा फ्लेबर्टोमस पैपते से ही हो गया, और साथी साथ जो मॉस्क्यूटो है, जैसे कि एडिस एजेप्टी मच्छर हो गया, जैसे कि आपने देंगी के बारे में सुना होगा, तो यहाँ पर जो देंगी से मच्छर जो देंगी फैलाता है, वही मच्छर भी यह यह वाइरस जो है रिसाइट करता है, उसमें रहता है, और जब यह मख्छर मख्छी जो है काटते हैं इंसानों को, तब यह इंसान में यह फैल जाता है, सिर्फ इंसानों में नहीं, जो डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, कुत्ते बिल्ली वगरा, उनमें भी यह वाइरस फै मतलब सूजने लगते हैं, तो इस तरह की situation आ जाती है, खेर अगर हम इसके symptoms की बात करें, इस चांदी पूरा virus की, तो देखो यहाँ पर initially बताया जाता है कि यह अगर body में एंटर करता है यह virus, तो इसकी वज़े से सबसे पहले तो हमें fever होगा, normally जादा तर cases में यही होता है, क और इसके बाद यहाँ पर progress करके हमारे body में seizures भी आ सकते हैं, encephalitis हो सकता है, जो मैंने आपको अभी बताया, और यहाँ पर फर्दर बताया गया है कि symptoms में respiratory problem भी होता है, मतलब सांस लेने में तकलीफ हो गई, bleeding tendencies हो गई, anemia हो गया, मतलब कि हमारे body में जो red blood cells की कमी है, वो तो यह हमें थोड़ा समझना जरूरी हो और इसलिए आप देख सकते हो यहाँ पर बच्चों को बहुत जादा यह attack करता है, especially 15 साल के नीचे के जो बच्चे हैं, उनको यह ज्यादा तर देखने को मिला और इस बार भी करीब जितने भी 15 deaths हुई हैं, उसमें सभी बच्चे आ करना हमें पड़ेगा, क्योंकि इसका कोई भी anti-retroviral therapy नहीं है, कि हम कोई vaccine वगरा दे दें, तो इससे बच्चे सेफ हो जाएंगे, इसका अभी तक कोई vaccine वगरा नहीं है, और इसी की वज़े से क्या होता है, कि यहाँ पर जो brain inflammation वगरा है, मैंने आपको बताया, जो brain के tissues morning में अगर किसी को high fever हुआ, बहुत तेज फीवर हुआ, शाम होते होते उसका जो kidney और liver है, वो एक तरह से affect हो जाएगा, वो fail हो सकता है, and that is why कि इस तरह के symptoms को manage करना बहुत ज़ादा मुश्किल है, तो फिर आपके मन में question आएगा कि इसको prevent कैसे किया जाए, जो को ultimately हमको इस यहाँ पर जो breeding sites वगर होते हैं, उसको हटाना है, जो insecticides वगर हैं, आसपास के area में छिड़कना है, साफ सुतरा रखना है, environment control करना है, जो waste वगर है, सब कुछ अच्छे से dispose करना है, तो मच्छन मच्छी आसपास ना हो, उससे काफी हतक चीज़ें prevent हो सकती है, और जाहिर सी बात है, जो repellent हो गया, nets हो गया, जिससे हम मच्छर को दूर रख सकें, उस तरह के चीज़ों का अगर हम इस्तमाल करें, तो वही एक तरह से prevention हम कर सकते हैं, खेर, अगर हम बात करें भारत के अंदर, कौन से सबसे ज़्यादा affected regions है, मैं आपको बता दूँ, अच्छी इसका रहा था, डेंगी आउटब्रेक को लेकर, चिकन गुनवा आउटब्रेक को लेकर, तो उसी समय पहली बार ये वाइरस देखने को मिला, इसको isolate किया गया था, और क्योंकि ये महाराष्ट के चांदीपुरा से isolate हुआ था, इसलिए इसका नाम पर गया चांदीपुरा वाइर इन तीन राज्यों के अंदर, और especially गुजरात में मैं आपको बता दूँ, 2004 के आउटब्रेक में, जो fatality rate था, वो लगबख 78% के आसपास था, आप समझेए, हर 100 बच्चे जो infect हो रहे थे इस वाइरस से, उसमें से 78 बच्चों की मिर्ती हो जा रही थी, आंध परदेश में आप देख सकते हो, 2003 में हर 100 बच्चे में से 55 बच्चों की मिर्ती हो जा रही थी, मतलब 50% से जादा यहाँ पर आपको fatality rate देखने को मिलता है, साथी साथ अगेन आप देख पाओगे यहाँ पर जो इसका main center है, वो आपको central part of India का देखने को मिलेगा, जहाँ पर actually क्या होता यह वहाँ पर गोबर के लेप लगाया जाते हैं, तो इसकी वज़े से मक्ही मचर कई बार क्या होता है, कि वो भी कई बार attract हो जाते हैं, जो cow dung वगरा होता है, वो भी इस तमाल कई बार किया जाता है, तो इसकी वज़े से जो sand flies वगरा हैं, वो attract हो जाते हैं, और especially क्या है कि monsoon का season इस समय चल रहा है तो यहाँ पर इनके multiply होने के chances काफी ज़ादा होते हैं तो इसकी वजए से इसके जो outer areas होते हैं शहरों के बाहर के जो areas होते हैं वहाँ पर इसके chances काफी ज़ादा आपको देखने को मिलेंगे question अब यहाँ पर ये भी है last में कि क्या ये जो disease है ये क्या इसने अपना pattern change किया है बिलकुल doctors का ऐसा मानना है क्योंकि मैं आपको बताता हूँ जैसे sand flies वोगर की अगर हम बात करें तो doctors का ये कहना है कि ये 3 feet से ज़ादा normally ये उड़ नहीं पाते लेकिन आज कल क्या देखने को मिला है कि ये छट पर भी पाय जाते है ये काफी उचे height पर भी पाय जाते है तो ये change हुआ है साथी साथ यहाँ पर जो अभी deaths हुई है गुजरात के अंदर उसमें से दो deaths इसकी वज़े से हुई है because of brain hemorrhage पहले जब ये चांदीपूरा वायरस फैलता था तो brain hemorrhage कभी देखने को नहीं मिलता था लेकिन पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि इसकी वज़े से brain hemorrhage भी हो रहा है और साथी साथ यहाँ पर जिन जगहों पर पहले ये वायरस नहीं पाय गया था वहाँ पर भी ये फैल रहा है जैसे गुजरात के कई सारे tribal areas में जैसे पावागर हो गया गोदरा हो गया वहाँ पर भी ये देखने को मिले हैं तो कहीं न कहीं इसके protection की काफी ज़्यादा ओशकता है and I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको चान्दी पूरा वायरस के बारे में हर एक चीज़ समझ में आ गई होगी और जाने से पहले एक interesting question क्या बता सकते हो which of the following disease is transmitted by CC flies जो CC मक्ही होती है उसकी वो जैसे कौन सा disease transmitted होता है या आपको बताना इसका right answer आप सबको पता है मेरे Instagram पर तुम मिलेगा ही वहाँ पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं टेलिग्राम से ले सकते हैं इसका सही होतर मैं कई सारे जो MCQs हैं वो जहाँ पर stories में डालता रहता हूँ अगर आपको PDF ये तो टेलिग्राम पर आईए अलगड़ा social media पर आप जूड़ पाऊगे और जैसा मैंने आपको बताया अगर आप UPSC की त्यारी करें कोई भी बैक चाहते हैं you can simply use this code अंकितलाइफ to get maximum discount and I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा मिलता आप से नेक्स ताइम till then thank you very much see you soon Study IQ IS अब तयारी हुई affordable